और सुबह से इंतजार करते करते, अरे भर देना एक डब्बा भर दे
पे पे ब्याट गारा घुरेगी तब ताऊ जी।
आता। अब रात का वेट करेंगे, रात को पानी आता है कि नहीं आता है। लिंगुडे की सब्जी। अचानक से बारिश शुरू हो गई, तो इसी बारिश तो ये ऐसे लगाओगे तो लग रहा है शाम तक ही होगा। ए चमका दिया बस। तो देखने में तो ना दीदी का खेत इतना छोटा लग रहा था। अब हम यहाँ पे बनाएंगे अचार। दिक्कत नहीं हो रही आपको पानी?
दिक्कत हम वहाँ से बोल रहे हैं, फिर होगा पानी डिग्गी रोड का।
कहाँ का पानी पी रहे हो आप? ओ आपके लिए तो पास है ना डिग्गी रोल, हमारे लिए दूर हो गया। चाची जी नमस्ते, ले आए घास ना। आज सबके मुंह में बस यही है, पानी पानी पानी। अब बल्कि पानी इतना बह भी रहा है देखो, <laughs> तब भी, भी सबके मुंह में पानी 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 हो रखा है आज। ताई जी नमस्ते, ठीक हो?
ठीक है चल जरा है यहाँ तो रन सारे को रात को
किधर की दौड़, किधर की दौड़ हो रही है? ओ अभी बज रहे हैं शाम के छः और सुबह से इंतजार करते करते शाम के छः बज चुके हैं और अभी तक पानी का अता पता बिल्कुल नहीं है। सुबह से वेट कर रहे थे कि पानी अब आएगा तब आएगा। सुबह के बर्तन ऐसे पड़े हैं किचन में, बाथरूम की टंकी भी ख़त्म, किचन की टंकी का भी पानी ख़त्म। अब दिक्कत हो रखी है यहाँ बहुत दिनों से। और आ भी रहा है तो मिट्टी वाला पानी आ रहा है जो पीने लायक बिल्कुल भी नहीं है। तो मैं जा रही हूँ अपने गांव के पंदेरे में, जो कि इतनी ऊपर है ना, अभी से सांस फूलने लग गई है। तो वहाँ से लेके आऊँगी पानी, क्योंकि सब वहीं से लेके आ रहे हैं पीने का पानी। वैसे तो नीचे नल भी लगे हुए हैं, हैंडपम्प, उससे तो मैं ले आई बाथरूम के लिए, पर खाना बनाने के लिए पीने के लिए तो चाहिए। तो मैं वहाँ जा रही हूँ पानी लेने के लिए। और ये मेरे तीन डब्बे लेके तीन जा रही हूँ, एक एक करके लेके आऊँगी। तो यहाँ पे रौनक भी ले आए पानी पीने के लिए। मेरे डब्बा में भर दे, अरे भर दे ना, एक डब्बा भर दे। वो तो ले गया दोनों हाथों में डब्बे। और ये ला रहे हैं थैला, और थैले में क्या ला रहे हैं ये दिखाना जरा। ओ भाई साहब, टॉफी जिसको लेके जा रही थी मैं साथ में, वो पहले भाग गई है।
टॉफी वगैरह
ओ जा रही है राधा। यहाँ पे ताई जी लोग ना यहीं पे भर रहे हैं, तो मैं भी यहीं पे भर लेती हूँ। इतनी दूर क्या जी जाना है, लगे हाथ मैं भी गंगा में मैं भी हाथ धो लेती हूँ उनके साथ साथ। क्या ताई जी बोलो ताऊ जी को जरा नल बना के आए।
ताऊ जी के कौन जब माटा माट गए रोल पे को प्यार।
अब आपको लग रहा है बंद करना पड़ेगा, ताऊ जी आएंगे ना ढूंढते ढूंढते ताई जी कहाँ गई।
अब पे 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 को प्यार गारा घुरेगी तब ताऊ जी खान करण
आता अर्थात ताऊ जी आएंगे ना ढूंढना ताई जी कहाँ गई, तब बोलेंगे पानी बनाने गई है।
बरे जी त लखान पर ताऊ जी दा ले जाल ये बात का ताजु जरा ना चलें हाँ।
ताई जी ने तो भरे अपने डब्बे पड़ा का पक और चली गई रप रप। पे दीदी के डब्बे भी भर चुके हैं, अब मेरे डब्बे भर रहे हैं। अब रात का वेट करेंगे, रात को पानी आता है कि नहीं आता है, नहीं तो लग रहा है हमें ही जाना पड़ेगा पानी बनाने के लिए। दादी ने भी भर ली अपनी कलसी। ओ, ओ। ये कौन है भैया? ना धूप ना बारिश, कौन है ये छाता लेके? रात को छाता लेके कौन आ रही है? चलो बंद कर दिया, बाय।
बन के आले।
मतलब इतना खौफ हो रखा है देखना। ताऊ जी आ बना के लिए आए पानी, बना के लिए आए? कल आएगा, मतलब आज भी वेट करना पड़ेगा, पूरी रात है। ओ तो मैं ना अब घर पहुंच चुकी हूँ पानी वानी लेके, और आज मैं खाने में बना रही हूँ लिंगुड़े की सब्जी। ये हमें किसी ने दे रखे हैं, हमारे गांव में नहीं होते हैं लिंगुड़े, ये जहाँ ठंडी जगह होती है ना वहाँ ज़्यादा होते हैं, बरसात के टाइम ही आता है ये। और किस किस ने लिंगुड़े की सब्ज़ी खा रखी है मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, और अपनी अपनी राय देना कि आपको इसकी सब्ज़ी कैसी लगती है और आप किस किस तरीके से इसकी सब्ज़ी बनाते हैं। हम तो ना प्याज प्याज के साथ बनाते हैं इसकी सब्ज़ी और हल्का सा दूध डालते हैं, जो कि खाने में ना बहुत ही टेस्टी होती है। तो आज सुबह सुबह जब उठी तो हल्की हल्की धूप आने लग गई थी, फिर अचानक से बारिश शुरू हो गई। तो इसी बारिश का मज़ा लेते हुए आज की वीडियो की भी शुरुआत कर लेते हैं। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरी नई वीडियो में। मेरा नाम है Babita Rawat, मैं उत्तराखंड देवभूमि के Pauri गढ़वाल जिले के एक छोटे से गांव Kotrisain में रहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोग अपने अपने घरों में सुखी होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। हम भी एकदम बढ़िया हैं।
तो बारिश का क्या है, बारिश तो ना कभी भी हो जा रही है, कभी तेज़ हो जा रही है, कभी हल्की हो जा रही है, कभी धूप आ जा रही है। तो स्कूल तो जाना ही है। तो कुक्कू और अयांश को लेके जा रही है मम्मी आंगनबाड़ी में।
अभी बज रहे हैं सुबह के साढ़े आठ और सभी की धान लगभग लग चुकी है। जहाँ जहाँ पे ये हरे हरा इधर इधर की साइड तो अभी ये बिजवाड़ है और इधर की साइड धान लग चुकी है और वहाँ पे कई लोग लगा रहे हैं अभी, और बाकियों के खेत अभी खाली हैं, वो भी कुछ दिनों में लगना शुरू हो जाएंगे।
उसकी आंख में रस्सी लग रही है ना तो परेशान हो रहा है, वो लटक रही है ना ऊपर से। तो हमारी कविता दीदी इतनी सुपर फास्ट है कि हर जगह नजर आ जाती है। पता नहीं कब उठती हैं ये सो के। तो आज के धान हमारे ताजी लोगों के खेत में लग रहे हैं। अभी बारिश हो गई थी, खतरनाक होने वाली थी और बच गई। देखने में आसान लगता है पर जब हल लगाते हैं ना तो बहुत दिक्कतों का सामना भी करना पड़ता है। जैसे ये नहर बना रखी है, उसमें से मशीन को उठाना, इतनी भारी भारी मशीन उठाना, जैसे दीदी ने देखो सर पे रख रखा है, उधर से मामी भी लेके आ रही हैं।
हाँ ठीक है, फोन थोड़ा होता
तो ये
कोई बात नहीं था दिन हम पता कोई बात नहीं कोई गुण बंद कर तान जब कौन गरीब गड़े कोरमीन बात गरे कोरमीन उचु
थोड़ा जल्दी जल्दी हाथ चलाओ दीदी, जल्दी जल्दी हाथ चलाओ जरा।
अरे जल्दी जल्दी पानी आ जाएगा मेरे मुंह में।
तो क्या हो गया, ऐसे लगाओगे तो लग रहा है शाम तक ही होगा।
ऐसी है बुआरी लमडी यार बना,
बिल्कुल बिल्कुल मेहंदी लगे हाथों से लगाओगे तो हो गया फिर।
ऐसी है बुआरी लमडी रे।
ओ ताई जी नमस्ते, आ गए नाश्ता पानी करके?
आ गया।
क्या क्या खाया नाश्ते में?
अरे आम खाए रोटी।
आम अच्छा लगता है आपको आम?
हाँ हाँ
ओ तो यहाँ पे दीदी खाद डाल रही हैं गोबर की।
ये मांग के बनू क्या आया वे बुआ
दीदी क्या बोओगे इसमें? घास और धान है।
ये मांग के बनू क्या मालूम इन गली ना जा जा।
तो यहाँ पे भैया अपनी मशीन को धो रहे हैं,
हाँ सफल दो रहे हैं।
साफ सुथरा बना रहे हैं, नहला रहे हैं उसे। ए चमका दिया बस।
बस बुआरी।
यहाँ पे भैया दीदी का कहना नहीं मान रहे, तो दीदी भैया को यहीं पे बुलाने के लिए आ गई। भैया सुन लिया करो जरा उनका कहना, कहना सुन लिया करो। वही तो।
वो तो जी आज बता कभी काम बहुत बढ़िया।
है बस लगा लो धान, आप भी कब लगाओगे? तो देखने में तो ना दीदी का खेत इतना छोटा लग रहा था, पर लगाते लगाते इतना बड़ा लगने लग गया है ना, और बिजवाड़ भी कम पड़ गई है। तो दीदी किसी से लेने गई है बिजवाड़ अभी। तो वो दीदी
गाना लगा भले एक बंडल लिया।
अब तो बहुत ज्यादा ही लिया है, अब तो दूसरों का खेत भी करना पड़ेगा लग रहा है, हथियाना पड़ेगा। तो यहाँ पे लग चुकी है दीदी के खेत पे धान, और आकांक्षा भी आ गई थी हेल्प करने के लिए।
आकांक्षा भी आ गई। आकांक्षा उधर देखो।
दर्शकगण देखते हुए, प्रोग्राम देखते हुए कैसे कैसे धान लगा रहे हैं। तो ये आप मेरे पैरों के नज़ारे देख सकते हैं, कैसे मिट्टी पे लतड़ पतड़ हो गए हैं। अब हम वहाँ पे जाके पहले अपने पैर धोएंगे। तो वो दीदी का खेत है और एक खेत छोड़ के ये हमारा खेत है जिसमें ये तार लगी हुई है। एक खेत हमारा उधर की साइड है और एक खेत ये है। धीरे धीरे मुझे पता चल रहा है हमारे खेत कहाँ कहाँ हैं। दीदी के कान पे गौर किया जाए, नए नए सोने के झुमकी। गौर किया जाए कानों में जरा। तो आज हमारी दीदी जी लगा रही हैं यहाँ पे हल। शाबाश दीदी शाबाश, जय जवान जय किसान। तो ये है मामी जी लोगों का पॉली हाउस। इसके अंदर उन्होंने कद्दू की बेल लगा रखी है, वो उसमें छोटे छोटे ये फूल भी उग रहे हैं, ये फूल उग रहे हैं उसमें छोटे छोटे। और यहाँ पे है ये भिंडी का पेड़, इधर भी कद्दू ही है, कद्दू है लौकी पता नहीं क्या है, इधर भी बोर है कुछ। बाकी ये नीचे, बाकी ये सामने ये मिर्च की पेड़ लग रखे हैं पौध। बस अभी तो फिलहाल इसके अंदर यही है। और वो पीछे की साइड भी वहाँ पर भिंडी लगा रखी है, उसमें भी फूल उग रखे हैं और भिंडी भी लग रखी है उसके अंदर। और यहाँ पे ताई जी काट रही हैं घास गाय के लिए। आजकल घास की कमी नहीं हो रखी है ना, हर जगह मिल जा रहा है घास।
बस लगे ना अब घर पण घास ही घास हो जान है ना।
हाँ वही तो सही हो जाता है, दूर नहीं दूर नहीं जाना पड़ता ना।
अब तो चारों तरफ हरियाली हरियाली।
आ, और तब सर्दियों में क्या करते हो? सर्दियों में
जंगल तो ना हो, जंगल तो हो, घर पर झूल कर दो,
सर्दियों में जंगल जाते होगे ना? हाँ यही तो।
बहुत अच्छा घास हुआ है ना।
हाँ तो यहाँ पे मम्मी इतने सारे आम ला रखी हैं, ये किसने तोड़े वहां से?
नीचे गिरे हुए।
अच्छा, तो इससे अब हम यहाँ पे बनाएंगे अचार। तो मम्मी भी काट रही हैं। क्या काम कर रहे हो आप?
अयांश क्या कर रहे हो, दिखाओ।
तो चलिए जी आज की वीडियो को भी यहीं पे समाप्त कर देते हैं। मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अपनी एक नई वीडियो के संग, तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।